दिल्ली की जामा मस्जिद और सीलमपुर इलाके में आज हालात सामान्य हैं। कल जुमे की नमाज के बाद जामा मस्जिद के बाहर जमकर नारेबाजी हुई थी। उसके बाद प्रदर्शनकारी दरियागंज इलाके में आगजनी और तोड़फोड़ भी की थी। तो सीलमपुर में भी कल जुमे की नमाज के बाद लोग सड़कों पर उतरे और जमकर नारेबाजी की। दो तस्वीरें आपके टीवी स्क्रीन पर आज के हालातों को लेकर। तो किस तरह से आम जनजीवन यहाँ पर सामान्य दिखाई दे रहा है वो हम आपको दिखा रहे हैं। पहली तस्वीर जामा मस्जिद की, जहां कल काफी मोब इकट्ठा हुआ था, बड़ी संख्या में लोग। आप फिलहाल जो ये तस्वीरें देख रहे हैं यहाँ पर सिर्फ लोग ही लोग इकट्ठा हुए दिखाई दे रहे थे, लेकिन अब आज जो हालात हैं वो सामान्य हैं। ये सीलमपुर जाफराबाद की तस्वीरें, जहां पर आप देख सकते हैं किस तरह से सामान्य तौर पर जो आवाजाही है वो सुचारू रूप से चल रही है। कई मेट्रो स्टेशनों को बंद किया गया था, जिसमें सीलमपुर जाफराबाद मेट्रो स्टेशन भी जो है शामिल था। और अब दो तस्वीरों के जरिए ताजा हालातों को हम दिखा रहे हैं, इन तस्वीरों के जरिए बयां कर रहे हैं। हालांकि जिस तरह से सुगबुगाहट है उसके चलते पुलिस प्रशासन अभी भी पूरी तरह से मुस्तैद है ताकि दोबारा इस तरह की स्थिति ना बिगड़े। तो आज दिल्ली में कहीं ना कहीं जो हालात हैं वो सामान्य बताए जा रहे हैं। तो जामा मस्जिद सीलमपुर इलाके में हालात किस तरह से बने हैं वो आपको दो तस्वीरों के जरिए, तो ऐसे में ये हालात यूं ही सामान्य बने रहे उसको लेकर प्रशासन पूरी तरह से अलर्ट पर है। लोगों से यही अपील जो है वो प्रशासन लगातार कर रहा है कि शांति और सौहार्द को बनाए रखें, अपनी बात को जायज तरीके से सरकार के पास पहुंचाने की कोशिश हो। ये जाफराबाद की तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। अब मेट्रो स्टेशन जो है वो भी खोल दिए गए हैं, क्योंकि पहले जब बीते कल की अगर बात करें तो काफी हिंसक प्रदर्शन यहां पर हुआ था, जिसके चलते मेट्रो के कई स्टेशन जो है वो बंद कर दिए गए थे। डीएमआरसी भी लगातार अपडेट लोगों को कर रहा है और डीएमआरसी ने आज सुबह सवेरे सभी को ट्विटर की जानकारी देते हुए ये बताया है कि सभी मेट्रो स्टेशन आज खुले हुए हैं। तो ये जामा मस्जिद सीलमपुर जाफराबाद में हालात किस तरह सामान्य, वो तस्वीरें बयां कर रहे हैं।